ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और एस्ट्रो मित्रम बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वाग थे हम आपको देनिक महाभाग शाली राशियां बताने जा रहे हैं 17 सितंबर 2018 सोंबार का दिन है भादरपद मास के शुकल पक्ष की अस्टमीती थी है इस दिन राधा जी का जन्बोट सो मनाय जाता है राधा जी का प्रागट्ट दिवस इस दिन है इसलिए सभी लोग धूमधाम से राधा जी का जन्बोट सो मनाते हैं जेश्ठा नक्षत्र जो की सुबह 7 बच के 22 मिट तक रहेगा उसके बाद मूल नक्षत्र प्रारम हो जाएगा दिशासूल की यदि हम बात करें तो पूरु दिशा में रहेंगे इस दिन पूरु दिशा की यात्रा करना हानी कारक माना जाता है यदि किसी कारण बस पूरु दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो दरपण में अपना मूँ देख करके कांच में अपना मूँ देख करके पूरु दिशा की यात्रा कर सकते हैं राशी में रहेंगे इस ग्रह गोचर के अनुसार कन्या तुलाव रश्चिक कुंभ और मीन ये पांच राशियां महाभागिशाली रहने वाली है इन पांच राशी वालों के सभी काम बन सकते हैं इनके लिए कुछ नई सोगात का दिन रहेगा कोई बड़ी खुश खबरी इन को प्राप्त होने वाला है तो मित्रो हमने आपको बताया कि कौन-कौन सी राशियां महाभागिशाली रहने वाली है हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को आप अडिक से अडिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंड करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्स कर लीजिए आपको और आपके परिवार को साधर जैसी क्रिश्ल साधर धन्यवार